हेलो फ्रेंड्स, मैं आकृति आप सबों का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study for goals में। आइए आज हम पढ़ते हैं क्लास टू Udbashal karn का। क्लास वन हम उदबाशल कर्ण का पढ़ चुके हैं, जिसमें हम दो दृश्य को पढ़े थे, लेखक का परिचय पढ़े थे, श्रीनिवास पानुरी जी के बारे में पढ़े थे, उदबाशल कर्ण के बुक के बारे में पढ़े थे और दो दृश्य भी पढ़ चुके थे, जिसमें कर्ण जो होता है वो वो जाता है ये द्रोणाचार्य जी के पास शिक्षा लेने, लेकिन वो वहाँ से उनसे भगा देते हैं। और उसके बाद कर्ण क्या होता है कि परशुराम जी के पास जाते हैं। आइए आगे देखते हैं कि आगे दृश्यों में क्या हो रहा है। आइए देखते हैं तीसरा दृश्य में क्या होता है। यहाँ पे शिकार द्रोण अर्जुन कुकरा, मतलब द्रोण और अर्जुन शिकार करके आते हैं और उनके साथ कुत्ता भी आता है। द्रोण क्या कहते हैं, अर्जुन देख तो कुकुरटा कंदे गेल, अर्जुन देखो तो कुत्ता कहाँ गया और चुप भी हो गया है, अभी तो भौंक रहा था। अर्जुन प्रणाम करके वहाँ से जाता है और तुरंत आता है। प्रणाम गुरुदेव, एक युवक तीर से कुत्ता का मुंह बंद कर दिया है, लेकिन कुत्ता को कुछ नहीं होता। क्या बोल रहा है कि एक युवक जो है, एक लड़का जो है, वो क्या किया है कि अपने तीर से कुत्ते का मुंह बंद कर दिया है, लेकिन कुत्ते को कुछ नहीं हुआ। द्रोण मनी मन, मतलब मनी मन में सोचा, इतना बड़ा वीर, ओह अर्जुन एक रास्ते कते बाधा, इतना बड़ा वीर, अर्जुन के रास्ते में कितना बाधा है। उस दिन उस बालक को भगाए जिसके मुख से तेज निकल रहा है। यहाँ पे कर्ण की बात सोच रहे हैं गुरु द्रोण। आज यह आटप का अर्जुन दिखे ताइक के, अच्छा चलो, मतलब अर्जुन की तरफ देख के क्या बोलते हैं, अच्छा चलो देखते हैं वो कहाँ है। अर्जुन थोड़ी दूर जाते, थोड़ा दूर जाके देख कहते हैं, वो देखिए गुरुदेव, गाछ के नीचे एक लड़का धनुष बाण लेके खड़ा है। अर्जुन द्रोण देखते हैं, द्रोण अच्छा चलो उसके पास। दो ही जात युवक आगे बढ़ो, कौन सा युवक जो आगे बढ़ने लगा? तुम कौन बालक, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कुरु राजवंश के राजकुमारों के गुरु का कुत्ते पे बाण चलाना? तुम्हारा इतना साहस हो गया है, इतना हिम्मत हो गया है। जो द्रोण थे वो राजकुमारों के मतलब गुरु थे, वे सिर्फ और सिर्फ राजकुमारों को ही शिक्षा देते थे। ये हम पहले और दूसरे देश में देख चुके हैं। तो यहाँ पे वो यही बोलते हैं कि तुम्हारी इतनी हिम्मत हो गई है कि तुम गुरुदेव को के कुत्ते पे बाण चला रहे हो, तुम्हारा इतना साहस है। एकलव्य जो है वो पैर उनके पैरों पे गिर जाता है और कही गुरुदेव विधान पूत हम, हम क्या है, विधान का बेटा है और एकलव्य मेरा नाम है। एक दिन आपके पास शिष्य बनने गए थे, लेकिन आप तैयार नहीं हुए। उसी समय से आपका मूर्ति बनाकर हम आपको गुरु मान के बाण विद्या सीख रहे हैं। आपकी कृपा से मेरा धनुष विद्या पूरा हुआ। क्या बोलते हैं कि आप जो हैं, हम आपके पास गए थे लेकिन आपने मुझे शिक्षा नहीं दी क्योंकि मैं वेदांत पुत्र था, नीचे कुल का बेटा था। लेकिन उसी टाइम से मैं आपकी मूर्ति बनाकर विद्या सीख रहा हूँ, धन बाण विद्या सीख रहा हूँ और आज मेरा धनुक विद्या पूरा हुआ। तो यहाँ पे देखिए, एक गुरु के लिए कोई भी जात पात ऊंचा नीचा छोटा बड़ा नहीं होता है। ये हमने पहले ही कक्षा में पढ़ा था। क्लास वन में जब मैं पढ़ा रही थी तो मैं उस समय बताई थी कि कर्ण जो है वो बोलता है कि मैं एक सुपुत्र हूँ, मतलब एक सारथी का बेटा हूँ, इसलिए गुरु द्रोणाचार्य ने मतलब उन्हें नहीं शिक्षा दी। तो और यहाँ पे भी एकलव्य को भी उन्होंने पहले ही, कर्ण के पहले एकलव्य को वो भगा चुके थे। तो जब वो देखे कि एकलव्य इतना बड़ा वीर बन गया है, मतलब कर्ण से भी ज़्यादा बड़ा वीर, तो वो क्या बोलते हैं, पूर्ण हो गया, अच्छा अब तो परीक्षा लेना होगा, मतलब तुम्हारा परीक्षा, तुम्हारा पढ़ाई पूर्ण हो गया, तो पढ़ाई पूर्ण होने के बाद परीक्षा भी लिया जाता है, चलो तुम्हारा परीक्षा लेते हैं। वो बोलते हैं देखो तुम्हारे सामने जो चिड़िया बैठा हुआ है उसकी आँख पे बाण मारो। तो वो क्या करता है कि वो चिड़िया के आँख पे बाण मारता है और द्रोण एकदम अचरज हो जाते हैं, अचरज करके करके इतना सीधा निशाना, इसके आगे अर्जुन कुशल नहीं, मतलब इसके आगे तो अर्जुन इतना कुशल नहीं है जितना ये लड़का कुशल है। और क्या बोलते हैं, सच में तुमने पूरी शिक्षा पूर्ण कर ली, मतलब तुमने तो सच में शिक्षा पूर्ण कर ली है, चलो अब गुरु ऋण देने की बारी आई है, अर्थात तुम्हें तो गुरु दक्षिणा देना होगा। पहले लोग गुरु दक्षिणा ही देते थे। तो यहाँ पे जो है ना, वो अपना स्वार्थ के कारण द्रोणाचार्य क्या करे कि मैं जिसे शिक्षा दे रहा हूँ उसे सबसे योद्धा और श्रेष्ठ बनना है। और एक बात और आप लोगों को बता दूं, जो भी ये यहाँ पे ये थोड़ा थोड़ा अंडरलाइन है, मतलब डार्क किया हुआ है, वो खोरठा भाषा है, इसलिए मैं इसे डार्क कर दी हूँ कि आप लोग को कंफ्यूजन ना हो। ये जो भी डार्क लाइन है वो खोरठा में है। तो आगे क्या बोलते हैं, देखो एकलव्य बीच में, मतलब जैसे बोलते गुरु दक्षिणा दोगा तो बीच में टोक के, मतलब बीच ही में वो टोक देता है, बोलता हमारा ऋण है गुरुदेव जे तोरा दे, मतलब मेरे ऊपर आपका ऋण है, कहिए हम आपको क्या देंगे और मेरे पास तो कुछ है भी नहीं देने को। तो बोलते हमको पैसों का भूख नहीं है, मतलब तुम चिंता मत करो, हम तुमसे पैसा नहीं मांगेंगे, तुम्हें धन का कष्ट नहीं देंगे, क्योंकि तुम, मुझे पता है तुम पैसे कहाँ से दोगे, तुम तो एक गरीब हो। तो फिर सोच के बोलता है कि अगर तुम मुझे सच में कुछ दक्षिणा देना चाहते हो तो अपना दाहिने हाथ का अंगूठा दे दो, क्या तुम और तुमसे क्या लेंगे हम, वही दे दो। एकलव्य तुरंत काट कर दे देता है, न सोचता है न कुछ करता है। द्रोण बोलते हैं तो हो बालक, और कह के वहाँ से द्रोण चले जाते हैं। अब एकलव्य क्या सोचता है, देखिए गुरु द्रोणाचार्य तो दाहिने हाथ का अंगूठा इसलिए मांग लें कि न अंगूठा रहेगा, न बाण चलाएँगे और न वह श्रेष्ठ धनुर्धारी बनेगा। अब यहाँ पे एकलव्य सोचता, ओ यहाँ सीधा साधा दुनिया नहीं है, मतलब यहाँ पे सीधा साधा दुनिया नहीं है। अगर हम मूर्ति बना के कर रहे थे, उन्हें प्रशंसा करनी चाहिए थी मेरी, वही प्रशंसा के बजाय मेरा जो मेन मतलब जिसे मैं धनुष चलाता हूँ, उन्होंने तो वही मांग लिया। तो क्या बोलता है कि अंगूठा मांगते समय गुरु द्रोण को थोड़ा सा भी संकोच नहीं हुआ कि गुरु द्रोण मतलब जैसे वीर हैं, गुरु द्रोण भी एक वीर योद्धा है, गुरु हैं तो क्या हुआ, उससे पहले वो भी एक वीर योद्धा थे। उन्हें थोड़ा भी मतलब संकोच नहीं हुआ कि कैसे हम इस लड़के का, लड़के से उसका अंगूठा मांग रहे हैं। वो कैसे इतना निष्ठुर, निर्भय और निर्मम हो सकते हैं। अपने स्वार्थ के कारण उन्होंने नीति, ज्ञान, शास्त्र, पुराण सब भूल गए और दुष्ट बनकर अपना स्वार्थ पूरा करने के लिए कोई भी पाप कर गए। उन्हें समाज का कोई लोक लाज नहीं था। उन लोगों के लिए तो न्याय अन्याय सब एक बराबर है। ओ अंगूठा दे के बेकार भय गलो, मतलब अंगूठा दे के बेकार हो गया। जो पुरुष की ताकत है ना, वही काफ़ी नहीं है, पुरुष की ताकत ही काफ़ी नहीं है। यहाँ पे बुद्धि, युक्ति और आगे पीछे की ज्ञान का भी जरूरी है। मतलब जो पुरुष से का जो ताकत है उससे कुछ होने जाने वाला नहीं। अगर आपके पास बुद्धि है, और कहा भी गया है अगर आपके पास बुद्धि है तो सबसे बड़ी ताकत आपके पास वही है। आप ताकतवर इंसान को भी आप वहाँ पे हरा सकते हो अपने बुद्धि के बल पे। अब आइए यहाँ पे तीसरा दृश्य खत्म हो जाता है और आगे देखते हैं चौथा दृश्य, डुगडुगी वाला। डुगडुगी बजा के क्या बोलता है, सुनो भाई सब, मतलब सुनो सुनो सुनो, सब कोई सुनो, कल पंडा मैदान में पंडाल सजाया गया है जहाँ पांडव और कौरव राजकुमारों के बीच धनुक विद्या खेल हो, मतलब वहाँ पे धनुक विद्या का खेल होगा पांडव और कौरव के बीच। और फिर डुगडुगी बजा के वहाँ से चला जाता है। अब राज्यसभा में कौन कौन है यहाँ, भीष्म है, धृतराष्ट्र है, द्रोण, कृपाचार्य, कर्ण, दुर्योधन, दुशासन आदि। कृपाचार्य, कर्ण जाते हैं कृपाचार्य के पास कि मतलब हम भी खेलेंगे। तो कृपाचार्य पूछते हैं, तुम कौन हो वीर, तुम अर्जुन के साथ खेलने की इच्छा रखते हो, तुम अपना परिचय दो, किस राजवंश के हो तुम, तुम्हारे पिता माता कौन है, तभी तुम अर्जुन के साथ खेल सकते हो, क्योंकि वह पांडव वंश का गौरव है। अब देखिए कर्ण फिर वहाँ चला जाता है खेलने, लेकिन वहाँ पे उसको खेलने नहीं दिया जाता है। क्यों? क्योंकि वो मतलब वो तब तक नहीं खेलेगा जब तक वो कोई राजकुमार ना हो। तो कर्ण को गुस्सा आ जाता है, वो बोलता जाइत ओ जाइत हमर ठीन जाइत पाइत कहाँ हमार बुझाक बस हमार जाइत।
जात जात? ओह जात मतलब मेरे पास जात और पात कहाँ है? मेरा जो भुजा है वही मेरी जात है, मेरी धनुष ही मेरी जाति है, मेरी तलवार ही जाति है। अगर आपको पूछना है तो मेरी भुजा से पूछिए, तलवार से पूछिए। और क्या ऊँचा कुल का मोहर लेकर घूमेंगे क्या? हम बहुत बड़े हैं, यहाँ सबको ऊँचा कुल के कारण अहंकारी बना देता है। मतलब यही समझने के लिए हम ऊँचा कुल का मोहर लेके चलेंगे। मेरे पास अगर ऊँचा कुल की बात है तो कृपाचार्य अर्जुन के बाप कौन है? मतलब यहाँ पे बोलता है कि अगर इतना ही राजवंश और बड़े बड़े कुलों की बात होती है तो अर्जुन की ही सिर्फ़ बात क्यों होती है? अर्जुन के पिता भी हैं, उनकी बात क्यों नहीं होती है? वो भी तो ऊँचे कुल में जन्म लिए थे। वीर की वीरता का परिचय श्रेष्ठ दे पाता है। क्या बोलते हैं? वीर की जो वीरता है ना, उसका परिचय श्रेष्ठ दे पाता है। मतलब अगर आप एक वीर है और उसमें वीरता कुट कुट के भरा है, वही उसकी जात है, वही उसका सब कुछ है। कृपाचार्य बोलते हैं, साधारण से बात पे इतना क्रोध क्यों आ गया? उसे तो क्रोध इसलिए आया क्योंकि वो गुरु द्रोणाचार्य के पास जब शिक्षा लेने गया तो गुरु द्रोणाचार्य भी उसे यही बात बोले थे, इसीलिए वो गुस्सा में था। और तब यहाँ पे और गुस्सा आ गया, बोलता कि साधारण सी बात पे इतना क्रोध कर्ण सही नहीं है। अगर अर्जुन के साथ खेलना है तो तुम्हें किसी राज्य का राजा पहले बनना होगा, और कोई राज अगर राजा बन पाओगे तो लड़ो अर्जुन से, अर्जुन भी तैयार है। बोलता अगर किसी राज्य का तुम राजा बन पाते हो तो अर्जुन से भी लड़ो, अर्जुन भी तैयार है। दुर्योधन बोलता है, ये क्या मेरे सामने एक वीर का अपमान हो रहा है कुरुवंश की सभा में? वीर का अपमान, वो भी वो वीर जिसके चेहरे पे तेज निकल रहा है, जिसको तेज, जिसके तेज के आगे राजपूत सब फीका है। क्या बोलता है कि दुर्योधन बोल रहा है, अरे क्या बात कर रहे हैं आप कृपाचार्य, मेरी सभा में, कुरुवंश के सभा में मतलब कौरव पांडव सब बैठे हुए हैं और उसके सामने एक वीर का अपमान हो रहा है जिसके तेज के आगे राजपूत सब फीके हैं। मतलब इसके आगे तो राजपूत भी कुछ भी नहीं है। और साथ में ये झूठ का गुमान का किला चूर करते कहता है, मतलब ये क्या झूठ का पुलंदा बन के रखे हैं ऊँचा कुल। दुर्योधन को अर्जुन से तो जलन होता है, वो चाहता है कि अर्जुन के टक्कर का कोई आए, इसीलिए ऐसा बात बोल रहा है कि अगर वो राजा नहीं होने के कारण खेल नहीं सकता है तो चलिए अपना मुकुट उतारता है और कहता है कि मैं इसे अपने अंग प्रदेश का राजा पद से प्रतिष्ठित करता हूँ। और दुर्योधन अपना मुकुट उसको क्या करता है, पहना देता है। अब कर्ण कर्ण बोलता है कि आपने तो मेरे ऊपर बहुत बड़ा उपकार किया है, मैं इसके लिए ऋणी हूँ। आपको जब भी मेरी ज़रूरत होगी मैं आपके लिए खून बहाने के लिए हमेशा तैयार रहूँगा। उसके बाद भीम, राजा बन के क्या होगा, सारथी का बेटा होके राज्य चलाएगा।
सारथी मतलब होता है जैसे रथ या घोड़े का जो चलाने वाले होते हैं ना, उन्हें सारथी बोलते हैं। जैसे अर्जुन के सारथी कृष्ण बने थे महाभारत में। तो बोलता है कि भीम उधर से आते हैं, पांडव के में, पांडव का एक भाई, तो पांडव पांच पांडव में से एक भीम भी है। तो यहाँ पे इन लोगों को पता नहीं है कि कर्ण भी हमारा भाई है। तो क्या बोलते हैं, राजा बन के क्या होगा, सारथी का बेटा राज चलाएगा क्या? दुर्योधन, भीम तुम बकबक क्यों कर रहे हो? बड़ा कुल में जन्म लेके तुम बड़ा जात का मोहर लग गया है तो बहुत बड़ा बन गए हो, अपना नहीं देख रहे हो, सिर्फ द्वेष और जलन भरा हुआ है, अपना वाला याद नहीं है क्या? बोलता है कि भीम तुम मतलब क्या कहना चाह रहे हो, इतना बकबक क्यों कर रहे हो, जाओ यहाँ से, मतलब तुम्हें अपना दिन याद नहीं है, मतलब तुम ऊंचे कुल का मोहर लेके चल रहे हो, सो ऊंचे कुल का मोहर लेके चलने से क्या तू बड़ा आदमी बन जाता है? जाओ यहाँ से, सिर्फ द्वेष और जलन से भरा पड़ा है। मतलब उस अब दुर्योधन भीम को बता रहा है कि मतलब तुम्हारा भाई का टक्कर देने वाला कोई आ गया तो तुमको जलन होने लगा, जाओ यहाँ से। कृपाचार्य बोलते, ओ तुम लोग बेकार का झगड़ा कर रहे हो, तुम लोग थोड़ा सा भी संकोच नहीं कर रहे हो कि यहाँ पे मैं बैठा हूँ, चलो शाम हो गया। और यहाँ पे खेल खत्म भी हो जाता है और दृश्य ये देखते हैं पंचम दृश्य। यहाँ पे दो पात्र सोनी और मीरा हैं। अब देखिए क्या बोलती है सोनी, परशुराम जी के आश्रम में आजकल एक नया शीशा है, लेकिन कितना सुंदर है। मीरा बोलती है तुम्हारा जी ललच रहा है क्या, मतलब तुम्हारा मन कर रहा है उससे बात करने का। तो सोनी बोलती है जी ललचने से क्या होगा बहन, हम लोग तो छोटे कुल की हैं, नीच अधम जात के हैं, वो सब ऊंचे कुल के राजकुमार हैं, उन लोग तो हम लोग को जब छूते हैं तब भी नहाते हैं। मीरा, शरीर में कहीं लिखा हुआ है क्या सोनी, या सोनी के चेहरे पे लिखा हुआ है कि तुम नीचे कुल की हो, या कोई फ़र्क है? ऊंचे कुल की बेटी में क्या शरीर से गुलाब का सुगंध आता है और हम लोग क्या लोहराइन मांगते हैं? मतलब लोहराइन एक हम लोग का भाषा होता है, जैसे गंदा बदबू मारना, तो हम लोग क्या लोहराइन गमकते हैं? सोनी, कहने से क्या होगा बहन, दुनिया ऐसी ही मानती है। मीरा, गड्ढा में जाए ये दुनिया, हम लोग बस जवान सुंदर हैं हम लोग, और अगर हम लोग सुंदर होंगे ना तो बड़ा बड़ा पंडित कुलमान धनवान विद्वान को अपने पैरों पे गिरा पाएंगे। ऐसन तो सोनी सोनी बोलती ऐसन आश्चर्य से। मीरा, हाँ ऐसा सुनी है कुरुवंश के राजा शांतनु का बनाम। जब शांतनु सत्यवती को देखते हैं ना तो अपना जाति कुल धर्म शर्म सब भूल गए हैं। सोनी, सत्यवती किसकी बेटी है बहन? एगो मीरा, एगो धीवरेक। सोनी, धीवरेक जवाब ऐके मेरा दिए देखे हैं। धीवरेक मतलब जैसे हम लोग को भी पता नहीं चला यहाँ पे, केंटेक मतलब जो नाव चलाने वाले होते हैं ना उसे ही धीवरे कहते हैं, मतलब नाव नाव चलाने वाले की वो बेटी थी।
सोनी, अच्छा तब क्या हुआ? मीरा, और क्या होगा, सत्यवती के बाप शादी करने के लिए नहीं मान रहा था, खोज रहे थे, बहुत क्रिया कसम हुआ तब विवाह हुआ। और नहीं तो शर्मिष्ठा का नाम सुनी है? मतलब एक होता है ना कि जैसे लड़की लड़की बात कर रहे हैं तो हाँ इसका बात सुनी है, देखो वो कैसे कर लिया, वो कैसे कर लिया, यही सब वो लोग बात कर रही है। और कह रही है कि और तुमको ज़्यादा देखना है ना तो तुम शांति से रहो, छिप के रहो, तुमको हम दिखाते हैं। मीरा सीटी बजाती है, एक सुंदर सा लड़का आता है जिसका नाम तरुण है। तरुण, आज अभी क्या हुक्म है जो तुम सीटी बजाई? मेरा हुक्म हुक्म कुछ नहीं, आज तुम अपने हाथ से मेरा चोटी बना दो, मेरे पैरों को रंग दो। तरुण, अच्छा, और पैर रंगने लगता है। मीरा, देखी सोनी, दुनिया को मधु चाहिए, ये होता है जात। मतलब बोल रही है कि जात पात कहीं नहीं होता है। जब औरत और लड़की की जब शरीर की बात होती है तो यहाँ पे जात पात कुछ नहीं होता, बस सुंदरता होनी चाहिए बस, और बाकी यहाँ पे कुछ जात और पात नहीं है। अब यहाँ पे ख़त्म होता है छठा दृश्य। देखिए छठा दृश्य कहाँ का है? परशुराम जी के आश्रम का है, कुटिया है, धनुष बाण टांगल है, थोड़ी टांगल टांगल यहाँ पे खोरठा भाषा है। थोड़ी देर दूर पे यज्ञ की धुआं या धुनी जल रही है। परशुराम बैठे हुए हैं, उनके पास कर्ण भी हैं। परशुराम के शरीर में पैर में घाम मतलब पसीना है, पाकल दाढ़ी और मोटा जनेऊ भी पहने हुए हैं। कर्ण के जांग पे अपना सर रखकर परशुराम कहते हैं, अब आगे देखिए परशुराम जी क्या कहते हैं, बेटा आज हमको बहुत थकान सा लग रहा है, थोड़ा आराम करेंगे। कर्ण गुरु को पकड़ के सुलाते हैं और अपने जांग पर उनका सर रखते हैं और उनको पंखा करते हैं, जिससे परशुराम जी सो जाते हैं। कर्ण मने मने, आज हम गुरु से मन चाहा फल पाए हैं, बहुत दिनों के तपस्या से सफल हुआ है। ओ राजकुल में जन्म नहीं लेने के कारण हम राजपूत से बोल नहीं पाते हैं, हम लड़ नहीं पाते हैं। मेरे पास भी विद्या है, बुद्धि है, ताकत है, शक्ति है, किंतु सब बेकार है, सब तुच्छ, मतलब इस सब का कोई वैल्यू ही नहीं है। बस एक चीज़ नहीं है कि हम राजकुल में जन्म नहीं लिए, इसलिए छोटे वंश में सारथी रथ चलाने वाला घर में मेरा जन्म हुआ। और माथा हिला हिला कर बात करते, अच्छा हम भी दिखा देंगे, अगर जाति का गुमान और कुल का शान हम मतलब एक होता है ना कि कहने का अच्छा रुको, अगर हम नहीं ये काम किए ना तो हम, मेरा नाम भी ये नहीं, लोग तुरंत कह देता है। वैसे ही यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कर्ण कि अगर इन लोगों को हम जाति का गुमान और कुल की शान मिटा नहीं दिए ना तो मेरा भी नाम कर्ण नहीं या मेरा नाम कर्ण बेकार हो जाएगा। तभी एक भौरा उड़ के आता है और उसके जांग में काट देता है। कर्ण कर्ण इस भौरे को कैसे हटाए, गुरुदेव का नींद भंग हो जाएगा। तो बोलता है कि रहो वहीं पे रहो भौरा, हम नहीं हटाने वाले हैं। लेकिन कुछ देर के बाद दर्द करने लगता है। जब दर्द बर्दाश्त नहीं होता है तो बोलता है बड़ी दर्द बड़ी दर्द, अब नहीं सहल जाए। तो क्या बोलता है कि बहुत दर्द हो रहा है, अब नहीं सह पाएंगे, कैसे करें।
तो लेकिन अगर बोल देगा कुछ तो गुरुदेव का नींद भी खराब हो जाएगा। अब तो खून भी न बहने लगा और खून की आवाज़ से गुरुदेव का नींद खुल जाता है। और परशुराम जी खून को छू के बोलते हैं, ये रक्त ये रक्त कहाँ से आया कर्ण? मतलब ये रक्त, ये खून कहाँ से बहा? कर्ण डर डर के, क्षमा कीजिए गुरुदेव, जब आप मेरे जांघ पर सो रहे थे ना तो उसी समय एक भौरा को काटने ने लगा और आपका नींद न टूटे, इसलिए मैं भौरा को छोड़ दिया और वह झांग के भीतर चला गया, उसी से खून बह रहा है। परशुराम तनी देर तक गंभीर हो गए, एक ब्राह्मण में इतना सहने की क्षमता तो नहीं है, इतना ब्राह्मण में धीरज नहीं है, मतलब गुस्सा के, नीच अधर्मी पापी तोय की, मतलब नीच अधर्मी पापी तुम कौन हो? तुमने मुझे छला, मुझे धोखा दिया है। हे बालक, तुम जल्दी बताओ, ब्राह्मण में इतना धीरज नहीं है और ना ही ब्राह्मण में इतना साहस है, ये एक क्षेत्र क्षत्रिय में ही होता है। कर्ण, गुरुदेव क्षमा कीजिए प्रभु, हम सारथी पुत्र कर्ण हैं, हम ये भेद आपसे नहीं कहे हैं। कर्ण परशुराम के पैरों में गिर जाता है कह के। परशुराम, नीच तुम झूठ बोले हो, जाओ, जो भी विद्या हमसे सीखे हो वो तुम्हारा किसी काम का नहीं होगा, और हम जो तुम्हारा मतलब ब्राह्मण के स्तर का विद्या सिखाए हैं वो सब तुम भूल जाओगे। कर्ण, ओ गुरुदेव, ये आप क्या किए, इतना दिन का सारा मेहनत बेकार हो गया, हम जो श्रेष्ठ वीर बनने का सपना देखे थे वो भी मिट्टी में मिल गया। आप मेरे प्राण ले लीजिए गुरुदेव, आप मुझ पे गुस्सा कर लीजिए, लेकिन रक्षा कीजिए गुरुदेव। परशुराम, पाप का प्रायश्चित करना होगा। कर्ण, ब्राह्मण की बात झूठ नहीं होता, हम जो कह रहे हैं वो सच होगा। कर्ण कर्ण, ओह मेरा सारा सपना मिट्टी में मिल गया, मुझे अर्जुन को जीतना था। परशुराम, जाओ तुम, हम तुम्हारे प्राण की रक्षा करेंगे, जाओ, तुमको माफ़ किए कुछ देते हुए जाओ, ये युद्ध के समय तुम्हारे प्राणों की रक्षा करेगा, ये लो तुम्हारा शीर्षक सारथी और जल्दी आश्रम छोड़ के जाओ। क्या बोलता है कि लो अपना धनुष बाण सब चीज़ लो और तुम जाओ, ये तुम्हारा सारथी है और तुम यहाँ से जाओ, मुझे गुस्सा मत दिलाओ। यहाँ पे परशुराम जी कर्ण को आश्रम छोड़ने के लिए बोल देते हैं, क्योंकि परशुराम जी बहुत गुस्से में होते हैं, क्योंकि कर्ण जो है वो एक ब्राह्मण का बेटा बन के उनसे शिक्षा ले रहा था, क्योंकि परशुराम जी सिर्फ और सिर्फ ब्राह्मणों को ही शिक्षा देते थे। अब आगे एमसीक्यू क्वेश्चन देखते हैं। बारहवां, ग्यारह क्वेश्चन ग्यारह नंबर तक हम क्लास वन में देखे थे, अब बारह से देखते हैं। द्रोणाचार्य ने किसे दाएं हाथ का अंगूठा को दक्षिणा के रूप में मांगा? ये हम जानते हैं एकलव्य को। द्रोणाचार्य किसे सबसे बड़ा वीर योद्धा बनाना चाहते थे? अर्जुन को। द्रोणाचार्य किसे शिक्षा देते थे? राजकुमारों को। द्रोणाचार्य ने एकलव्य को किसके आंख में मारने को कहा? चिड़िया। कर्ण को दुर्योधन कहाँ का राजा बनाता है?
अंग प्रदेश। किस गुरु ने खेल के मैदान में कर्ण का परिचय पूछा? कृपाचार्य। पंचम दृश्य में कौन सी दो लड़कियों का जिक्र है? सोनी और मीरा। परशुराम के द्वारा किसे ब्राह्मण समझकर शिक्षा दी जा रही है? कर्ण। परशुराम किसे शिक्षा देते थे? ब्राह्मण। परशुराम कर्ण के किस अंग पे अपना सिर रख के सोते हैं? जांग। कर्ण को किसने काटा? भौरा। यहाँ तक आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। मैं आशा करती हूँ कि आपको यहाँ तक कोई डाउट नहीं। अगर डाउट है भी तो आप हमारे यूट्यूब चैनल के कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं और हमारा खोरठा का व्हाट्सएप ग्रुप है, वहाँ भी आप पूछ सकते हैं। अब देखिए, यहाँ तक हमें यही समझ में आया कि जाति पाति की व्यवस्था उस समय से चली आ रही है और वही चीज़ अभी हमारे श्री पानुरी जी ने दिखाया कि आज भी हमारी जात समाज में जात पात को लेके हमारी स्थिति अच्छी नहीं है। अब आगे हम पढ़ेंगे सातवां अध्याय, सातवां दृश्य से। तब तक के लिए आपको अगर कोई भी डाउट हो तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। अब हम क्लास 3 में सातवां दृश्य से पढ़ेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो like, comment, share and subscribe ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करें और हाँ, अगर आपने हमारा android app download नहीं किया है तो उसे भी डाउनलोड करें। वहाँ आपको हर तरह का प्रिपरेशन मिलेगा, खासकर JSSC exam, JPSC exam और गवर्नमेंट जॉब के लिए, खासकर झारखंड से रिलेटेड सारे जितने भी एग्ज़ाम होंगे वहाँ पे प्रिपरेशन कराई जाती है।